सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक स्टॉक की कमी के चलते के मलेशिया में मध्य मार्च तक क्रूड पाम तेल सीपीओ का बेंचमार्क वायदा मूल्य बढ़कर 4000 रिंगिट प्रति टन तक पहुंच सकता है। आने वाले समय में पाम तेल का दाम 25 डॉलर प्रति टन तक ऊंचा होने की संभावना है। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में आयोजित साउथ एशिया agri समिट में इफ्पा के अध्यक्ष ने कहा है कि भारत में खाद्य तेलों का भाव कुछ महीनों तक वर्तमान स्तर पर मौजूद रह सकता है। पिछले दो तीन वर्षों में खाद्य तेलों के आयात में आ रही कठिनाई 2022 से 23 के सीजन में दूर हो गई। इसी तरह ग्लोब oil आयोजित समिति के चेयरमैन संदीप बाजोरिया ने कहा कि भारत सरकार को एनसीडीईएक्स में तिलहन तेल में वायदा कारोबार पर लगे प्रतिबंध को हटा लेना चाहिए। समिट को संबोधित करते हुए पाकिस्तान के एक उद्यमी ने कहा कि पाम तेल का भाव सोया तेल से ऊंचा हो सकता है। क्रूड पाम तेल की कीमतों में अगले छह महीनों के दौरान तेजी आ सकती है। पाकिस्तान के बंदरगाहों पर करीब पाँच लाख टन का भारी स्टॉक मौजूद होने से घरेलू बाजार भाव पर दबाव बना हुआ है। पाकिस्तान में सीपीओ का आयात कम होने से रिफाइनिंग उद्योग पर गंभीर खतरा मंडरा रहा है। उद्यमी का कहना था कि खराब मौसम के बावजूद ब्राजील में सोयाबीन का संतोषजनक उत्पादन हो सकता है। पाकिस्तान में जीएम सोयाबीन के आयात पर प्रतिबंध लागू होने तथा गैर जीएम फसलों की आपूर्ति में कठिनाई होने से कई समस्या उत्पन्न हो रही है। एक अन्य विश्लेषक अमित खंडेलवाल ने कहा कि इंडोनेशिया, मलेशिया से भारत में जब पाम तेल का आयात बाधित होता है, तब थाईलैंड से सहायता मिल जाती है। Bureau report, market times TV.